हेलो नमस्कार दोस्तों, जय सिया राम। आज हम जानने वाले हैं कि एक Chicago pneumatic का जो हमारा controller है ES3000, उसमें हम प्रेशर की सेटिंग किस तरीके से करते हैं। तो प्रेशर की सेटिंग करने के लिए हमारे सामने कुछ ऑप्शंस दिए होते हैं, one two three four. Four number वाले बटन को थोड़ी देर प्रेस करके रखना है तो हमारे सामने पी ज़ीरो आ जाएगा।
चार नंबर एंटर की को एक बार प्रेस करने के बाद जब डिजिट ब्लिंक होने लगे तो उसे नेविगेशन की के थ्रू हम उसे चेंज कर सकते हैं। पी वन हमारा अनलोड सेट पॉइंट होता है। प्रेशर सेट करने के बाद चार नंबर बटन दबा के हम उस सेटिंग को सेव कर सकते हैं। इसके बाद अप नेविगेशन की का यूज़ करते हुए हम रन टाइम, टाइम, लोड इन सारी सेटिंग्स को देख सकते हैं। और फाइनली हम तीन नंबर की को प्रेस करके अपने एफ एट पे आके फिर हम नॉर्मल अपने होम पेज पे आ जाते हैं। अब अगर हम इस controller को रीसेट करना चाहते हैं तो सेवन नंबर की को थोड़ी देर प्रेस करके रखना होगा। तो जैसे ही हम सेवन नंबर की को प्रेस करेंगे इस तरीके से लाइट ब्लिंक होंगी और हमारा controller रीसेट हो जाएगा। Controller पे जो कीज़ दी हुई होती हैं उनका क्या फंक्शन है, उनका क्या पूरा नाम है, ये आप हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और controller में जो अलार्म एंड इंडिकेशंस होते हैं उसके लिस्ट आप हमारे सिस्टम पर देख सकते हैं। अब हम आ चुके हैं Chicago pneumatic के ES4000 controller model पे। आप समझ लेते हैं कि इसकी प्रेशर की सेटिंग हम किस तरीके से करते हैं।
सबसे पहले हमें डाउन नेविगेशन की का यूज़ करके पी वन पर पहुंचना है। पी वन पर पहुंचने के बाद हम देखेंगे कि ये लैन केबल के लिए जुड़ा हुआ है जो कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम से जोड़ेगा। फिर हम और आगे बढ़ेंगे P two, P three, P four पे। पी फोर जो होता है हमारा वो लोड अनलोड की सेटिंग के लिए होता है। इसके अंदर जाने के लिए हम एंटर की को प्रेस करेंगे। जो 5.8 हमारा दिख रहा है ये है हमारा लोड सेट पॉइंट। इसको एक बार हम प्रेस करेंगे तो ये डिजिट हमारी ब्लिंक होगी। नेविगेशन की से हम वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। फिर हम दोबारा एंटर की प्रेस करेंगे तो ये वैल्यू सेव हो जाएगी। फिर हम नेविगेशन डाउन का यूज़ करके अनलोड की सेटिंग को चेक करेंगे। दोबारा एंटर की प्रेस करेंगे, जैसे ही वो ब्लिंक होगा उसके बाद हम अपनी वैल्यू को चेंज करके सेव कर सकते हैं। बैक आने के लिए हम सी का यूज़ करेंगे। ये हमारा पी वी वन की सेटिंग थी। अब हमारे आई पी वी टू की सेटिंग। इसमें हम दो तरीके की सेटिंग्स को डाल सकते हैं। ऐसा क्यों है वो हम आगे बात करेंगे। पी फोर के बाद हम पी फाइव में जाएंगे। पी फाइव में जाने के लिए हम एंटर की को प्रेस करेंगे। देखिए यहाँ पर पी वन और पी टू दोनों ही हमें शो करेगा। जैसे ही हम एंटर की प्रेस करने के बाद नेविगेशन की का यूज़ करेंगे तो हमें पी वन पी टू दोनों ही सेट पॉइंट दिखाएंगे। और जो सेटिंग हमने पी फोर में डाली थी उनमें से कोई भी सेटिंग हम यहाँ पे चलाना चाहें चला सकते हैं।
अभी हम समझ लेते हैं controller की कुछ बेसिक डिटेल्स कि किस बटन का क्या मतलब है, किस इंडिकेशन का क्या मतलब है। ये सारी डिटेल्स आप हमारे सिस्टम पे देख सकते हैं।